साहस का दांव। यह कहानी है उन युवाओं की जो अपने सपनों को साकार करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। क्या आप अपनी पूरी कॉलेज फीस दांव पर लगा सकते हैं? क्या आप अपने भविष्य को एक अनिश्चितता में डाल सकते हैं? जिंदगी में कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं। ये सवाल हमें हमारे सपनों और हकीकत के बीच की खाई को पाटने के लिए प्रेरित करते हैं। अनुराग, राहुल और तनवीर, तीन दोस्त, तीन अलग अलग सपने, लेकिन एक ही मकसद, अंतरिक्ष। वे बचपन से ही सितारों को निहारते थे और अंतरिक्ष की गहराइयों में खो जाते थे। उनके लिए ये सवाल सिर्फ एक सवाल नहीं था, बल्कि एक चुनौती थी, एक जुनून था, एक सपने को जीने का हौसला था। वे जानते थे कि उनके सपनों को साकार करने के लिए उन्हें बहुत कुछ त्यागना पड़ेगा। ये कहानी है दिगंतारा की, एक ऐसी कंपनी जो अंतरिक्ष के कचरे को साफ करने का बीड़ा उठाए हुए है। यह कंपनी न केवल अंतरिक्ष को साफ कर रही है, बल्कि नए अवसर भी पैदा कर रही है। ये कहानी है उन तीन दोस्तों की जिन्होंने अपने सपनों के लिए सब कुछ दांव पर लगा दिया। उन्होंने अपने सपनों को साकार करने के लिए हर मुश्किल का सामना किया और अंततः सफलता प्राप्त की। दिगंतारा का जन्म। अनुराग, राहुल और तनवीर तीनों दोस्त आई I T Delhi में पढ़ते थे। अनुराग एक शानदार प्रोग्रामर, राहुल एक कुशल इंजीनियर और तनवीर बिजनेस का उस्ताद। तीनों की दोस्ती बहुत गहरी थी और वे हमेशा नए नए विचारों पर चर्चा करते रहते थे। तीनों का एक ही सपना था, कुछ बड़ा करना, कुछ अलग करना। वे हमेशा से कुछ ऐसा करना चाहते थे जिससे समाज को फायदा हो। अंतरिक्ष हमेशा से उनको आकर्षित करता था। वे घंटों तारों को निहारते और अंतरिक्ष के रहस्यों के बारे में सोचते रहते थे। एक दिन अखबार में अंतरिक्ष के कचरे की समस्या के बारे में पढ़कर उनके मन में एक विचार आया, क्यों न इस समस्या का समाधान खोजा जाए। यह विचार उनके दिल और दिमाग में घर कर गया। उन्होंने इस पर गहराई से सोचना शुरू किया और अपने ज्ञान और कौशल का उपयोग करके एक योजना बनाई। यहीं से दिगंतारा का जन्म हुआ। अंतरिक्ष का कचरा एक चैलेंज। अंतरिक्ष का कचरा एक बढ़ती हुई समस्या है। ये कचरा पुराने सैटेलाइट, रॉकेट के टुकड़े और दूसरे उपकरणों से मिलकर बना है जो अंतरिक्ष में घूम रहे हैं। यह कचरा न केवल अंतरिक्ष में भेजे जाने वाले नए मिशन के लिए खतरा है, बल्कि धरती पर हमारे लिए भी एक बड़ा खतरा बन सकता है।
पहला कदम और बड़ा फैसला। यह कहानी है तीन दोस्तों की, जिन्होंने अपने सपनों को साकार करने के लिए एक बड़ा कदम उठाया। तीनों दोस्तों ने मिलकर इस समस्या का समाधान खोजने का फैसला किया। वे जानते थे कि यह आसान नहीं होगा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने घंटों रिसर्च की, एक्सपेरिमेंट किए और हर छोटी से छोटी जानकारी को ध्यान से समझा। वे दिन रात मेहनत करते रहे और आखिरकार एक अनोखा उपाय खोज निकाला। एक ऐसा सैटेलाइट जो अंतरिक्ष के कचरे को इकट्ठा करके खत्म कर सके। यह उनके लिए एक बड़ी उपलब्धि थी, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती थी पैसों की। उनके पास इतने संसाधन नहीं थे कि वे अपने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा सकें। अपने सपने को हकीकत में बदलने के लिए उन्हें बहुत पैसों की जरूरत थी। उन्होंने कई संभावित निवेशकों से मुलाकात की, लेकिन सफलता नहीं मिली। तभी उन्होंने एक बड़ा फैसला लिया, अपनी पूरी कॉलेज फीस इस प्रोजेक्ट में लगाने का। यह एक जोखिम भरा कदम था, लेकिन वे अपने सपने के लिए कुछ भी करने को तैयार थे। सफलता की उड़ान। उनके इस फैसले को सबने पागलपन बताया, लेकिन तीनों फ्रेंड्सों का हौसला बुलंद था। उन्होंने अपनी सारी जमा पूंजी इस प्रोजेक्ट में लगा दी और दिगंतारा की फाउंडेशन रखी। उनकी मेहनत रंग ब्रॉट। उनका पहला सैटेलाइट सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ और उसने अंतरिक्ष के कचरे को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। यह उनकी पहली बड़ी कामयाबी थी। आसमान की बुलंदियों तक। इस सफलता के बाद तो जैसे दिगंतारा के लिए आसमान भी छोटा पड़ गया। उन्हें देश विदेश से फंडिंग मिलने लगी। उनके काम को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सराहना मिली। आज दिगंतारा एक मिसाल बन चुकी है कि कैसे जुनून और लगन से कुछ भी हासिल किया जा सकता है।